प्रख्यात प्रवासी लेखिका सुषम बेदी। 1945 में जन्म, हिंदी में स्नातकोत्तर और पीएचडी, तीन उपन्यास, हवन, लौटना, इतर और विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में कई कहानियाँ प्रकाशित। 1985 से कोलंबिया विश्वविद्यालय न्यूयॉर्क में हिंदी भाषा और साहित्य की प्रोफेसर। इनकी ये कहानी गुनहगार गर्भनाल के पहले ही अंक में प्रकाशित हुई थी। वो घूरे जा रही थी। अखबार के पन्ने वो घूरे जा रही थी। अखबार के उसी पन्ने पर जहाँ इश्तिहार छपा था। उसे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि ये इश्तिहार उसके लिए है। यूँ अखबारों के इश्तिहारों से शादियों के काम लेना उसके लिए नई बात नहीं थी। बेटी की शादी के लिए इसी तरह से वर चुना गया था। यहाँ तक कि छोटे बेटे के लिए भी इश्तहार निकलवाया था। वो तो यूँ हो गया कि इश्तेहार से बात बनी नहीं और बेटा फिर अपनी पसंद की ही फिरंगी दुल्हन ले आया। वही दुल्हन अब कहती थी कि your mother should have her own independent life. मेरी माँ ने भी तो दूसरी शादी की है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। यहाँ जो रहता है उसे यहीं के रीति रिवाज के अनुसार चलना चाहिए। मम्मी कुछ गलत तो नहीं कहती वो, बेटा बीबी की हाँ में हाँ मिलाता है। इस सब का नतीजा ये है कि उसका रहने का कोई घर नहीं। बेटे के पास रहने का उसका हक छिन चुका है। छिनना तो क्या, कभी दिया ही नहीं गया। यही उम्मीद थी कि माँ कभी कभार मेहमान बनके तो आ सकती है, पर अपनी अकेली ज़िंदगी का बचा खुचा हिस्सा उन्हीं के सिरहाने काटने नहीं आएगी। बेटी के पास जाओ तो जवाई इस तरह घूरता है कि बेटा तो रखता नहीं, अब हमारे सिर पर बोझ क्यों उतार रही हो अपना? जवाई की तो ज़िम्मेदारी नहीं कि सास की देखभाल करे। कहाँ जाए रत्ना, अब क्या करे? अखबार के खुले सफे पर फिर से निगाह चली जाती है। कैसे कर सकी वो? पर उसी ने निकलवाया है कि एक साठ बरस की विधवा विवाह के लिए उपयुक्त पात्र खोज रही है। उपयुक्त पात्र से क्या मतलब? शायद वो खुद भी इस मामले में साफ़ नहीं। हाँ, कोई लूला लंगड़ा न हो, इतना तो साफ़ कह सकती है। पर कहना चाहती क्या है?
मन किससे मिलेगा? क्या इसे साफ तौर पर लिखा जा सकता है? क्या कोई ऐसा होगा जिसके साथ रहा जा सके? कहने को तो यही कहा जाता है कि और वही कहा है उसने अधेड़ उम्र का। कहने को तो यही कहा जाता है और वही कहा है उसने अधेड़ उम्र का। पंजाबी हो पर किसी और प्रांत का भी हो सकता है। स्वस्थ, शराब न पीने वाला, ऐब और बीमारियों से मुक्त विधुर, तलाकशुदा या अविवाहित। चाहे छोटी बहन और जीजाजी ने ही सुझाया था ये सब। पता नहीं गंभीर थे कि चस्के ले रहे थे। मन ही मन तो वे दोनों भी हंसते ही होंगे। पता नहीं किस किस रिश्तेदार से चाहे बातें भी बनाते फिरे। कितना छिछला, कितना छिछोरा समझेंगे सब मन में उसे। उसे तो कितना छिछला, कितना छिछोरा समझेंगे सब। कितना छिछला, कितना छिछोरा समझेंगे सब मन में उसे। वैसे तो जीजा बहन बहुत मददगार बनते हैं। सलाह तो उन्हीं की दी हुई है, उसको उबारने का ही यत्न था। पर अगर रत्ना खुद न हामी भरती तो किसी को क्या पड़ी थी इश्तेहार निकलवाने की? असली मर्जी तो उसकी अपनी ही थी ना। झुठलाएगी कैसे इस बात को? मर्जी थी किस बात की, वो ये शायद खुद भी नहीं जानती। क्या सचमुच शादी रचाएगी किसी दूसरे पुरुष से? छी, कितनी घनौनी बात है। और रत्ना के रोंगटे भी खड़े हो जाते। भीतर कहीं कुछ नरम सी, कुमलाई हुई सी पंखुड़ी अंगड़ाई लेने लगती। कहीं सचमुच? और नई नवेली दुल्हन सी वो खुद से शर्मा जाती। कोई पुरुष सचमुच उसे छुएगा, उसे अपनाएगा, उसका अपना होगा, अपनों सी बातें करेगा। उसका चेहरा, उसका जिस्म, उसके हाथ, उसके होंठ, उसकी आवाज, उसकी मुस्कान, उसका सब कुछ इतना पास, इतना पहचाना। रत्ना सोचकर सिहर उठती है। बच्चों की परवरिश में लगा उसका विधवा शरीर किसी कुंवारी से भी ज्यादा कुंवारी हो चुका है, क्योंकि वहां किसी के आने का इंतजार नहीं, किसी के कभी न आने का मूक स्वीकार है। लकड़ी के गुलाब की तरह जो एक बार खिलकर खिला ही रहे, चाहे कोई आए न आए, उसे तो खिलना ही है। उन सबको अपने खिलाव से पोसना ही है जो उस पर निर्भर हैं। और अब तो कोई निर्भर नहीं, सब अपने अपने ठिकानों पर पहुंच चुके हैं। तो किसके लिए खिला रहे गुलाब? क्या झरकर खत्म हो या दे जाए किसी और को अपनी रंगत का सुख और पा जाए खुद उस सुख का भोग? घबरा जाती है रत्ना उस भोग के नाम से भी।
साथ में पड़े थे तस्वीरों के साथ भेजे गए उम्मीदवारों के जवाब भी। उसकी हिम्मत नहीं पड़ रही थी कि उनको गौर से कुछ देखे, कुछ सोचे। फैसला लेने की बात तो दूर ही। भीतर एक ही बात चक्रवात की तरह, भीतर एक ही बात चक्रवात की तरह घूम रही थी। आसमान में बैठे प्रताप कुमार क्या कर रहे होंगे? क्या हो गया है उनकी पत्नी को? अब तक जो उनको अनथक पूजती रही, अब तक जो उनको अनथक पूजती रही, हमेशा उनकी याद को सीने से लगा, जीवन का हर कर्म सही ढंग से निभाती रही, आज इस पर तू लाई है। ये क्या हो गया है उनकी विधवा सुपत्नी को? और रत्ना के भीतर जैसे कोई तूफ़ान घिरे जा रहा था। ये हो कैसे गया? क्यों हो गया? प्रताप की स्मृति को क्यों लांछित कर रही है? प्रताप जी ने तो सिर्फ़ उसे प्यार दिया, बहुत बहुत प्यार दिया। यहाँ तक कि उसे अपने परिवार वालों के बोझ से भी बचाए रखा। ननद आके साथ रहना चाहती थी, पैसे भेज दिए पढ़ाई के लिए, फिर दहेज के लिए भी कहा कि रत्ना को कोई तकलीफ़ नहीं देगा। प्यार दिया, इसी से अभी तक कसक बनी हुई है। चालीस बरस बीत गए उस विवाह को, आज भी वो प्रताप की ही दुल्हन है। सचमुच, कोई शिकायत तो याद ही नहीं। हो भी तो प्यार के ही उलाहने, वरना मौकों बेमौकों पर दिल को छील जाने वाले उनकी अनुपस्थिति के, वरना मौकों बेमौकों पर दिल को छील जाने वाले उनकी अनुपस्थिति के एहसास। तो फिर ये इश्तिहार किस लिए? तो फिर ये इश्तिहार किस लिए? कभी ऐसा कर पाएगी? उसने सोचा नहीं था। लेकिन और कोई चारा बचा है सिवा निपट अकेलेपन के? कोई तो उसका नहीं। तब वो क्यों किसी की परवाह करे? विधवा हुई थी तो अकेली ही थी, पर कभी उस तरह का अकेला होना महसूस नहीं हुआ। किसी न किसी को साथ देते पाया ही। फिर अपने बच्चे तो हरदम घेरे ही रहते थे। अब उम्र का तकाजा, परदेश के रीति रिवाज कहीं कुछ बात बन ही नहीं रही थी। न किसी से शिकायत करने जाएगी, न खुद के जीने का ही कोई बंदोबस्त। तो वो ऐसा सिर्फ़ अपने बच्चों को, अपने रिश्तेदारों को सजा देने के लिए, सिर्फ़ सजा देने के लिए ही कर रही है, ये बताने के लिए कि तुम्हारे घर में मेरे लिए जगह नहीं तो मेरे यहाँ भी तुम्हारी तरह तो मेरे यहाँ भी तुम्हारी जगह, तुम्हारा ख्याल नहीं। उनको तो अंदाज़ा भी नहीं होगा। अगर उनको अंदाज ही नहीं होगा तो फिर?
पर हाँ, अगर सचमुच विवाह कर ले तो पता चलेगा ही, तब चोट भी खाएँगे। क्या पता चोट लगे ही नहीं, किसी को कुछ फ़र्क पड़े ही नहीं, तब इस कुकर्म का लाभ ही क्या। लेकिन देखा जाए तो वो सुख से जी सकती है। कोई उसके नए नवेले जीवन में तब दखलंदाजी तो नहीं करेगा ना? न ही उसे किसी से कोई शिकायत देनी पड़ेगी, न ही उसे किसी को कोई किफायत देनी पड़ेगी। और क्या सचमुच वो उनको चोट पहुंचाना चाहती है? चोट पहुंचेगी कि नहीं, पर उनका रास्ता साफ़ हो जाएगा। अब रत्ना को आश्रय देने का बोझ कोई महसूस नहीं करेगा, चाहे भाई बहन हो या अपने बच्चे। कोई नहीं कहेगा कि यहाँ तो सबको अपना अपना इंतज़ाम करना होता है, किसी को दूसरे का मुँह नहीं जोहना चाहिए। सब कहेंगे अब किसी को रत्ना की खोज खबर लगाने की ज़रूरत नहीं, अपना मज़े से रह रही है, चाहे बेचारी का दम का दम ही घुट रहा हो, किसी को क्या परवाह। रत्ना ने हिम्मत करके एक लिफाफा खोला। अधेड़ से व्यक्ति की तस्वीर, खिचड़ी दाढ़ी और गंजा। वितृष्णा सी हुई। कहाँ उसके प्रति प्रताप, कहाँ उसके पति प्रताप, और कहाँ ये बूढ़ा खूसट। प्रताप आज होते तो क्या इस तरह लगते? नहीं, कतई नहीं। उनकी सज्जनता, उनकी गरिमा तो आज भी वैसी की वैसी ही होती। ठीक है, चेहरे पर उम्र आ भी जाए, पर व्यक्ति का व्यक्तित्व तो बदलता नहीं। यो उनका बूढ़ापन वो नहीं देख पाती, अपने हर बिंब में वे युवा ही होते। उसी उम्र में छप गया था चेहरा। अपने हर बिंब में वे युवा ही होते। उसी उम्र में छप गया था चेहरा जिसमें गए थे उसके 36 वर्ष के युवा प्रताप कुमार। बल्कि जो तस्वीर घर में लगी थी वो साल भर पहले की थी। वही चेहरा था अब रत्ना की आँखों में, तस्वीर वाला चेहरा। असल चेहरा तो जाने कब का धुंधला सा गया था। बेटा भी तो लगभग उसी उम्र में था। कितना मिलता जुलता है पापा से, पर उससे क्या, वो भी कहाँ है अब रत्ना की दुनिया में। सब अपने अपने दड़बों में घुसे हैं, अपनी अपनी परवाह, किसी दूसरे की खोज खबर नहीं, चिंता नहीं। जैसे कि दुनिया सिर्फ़ उनके अपने इर्द गिर्द ही घूमती हो, उसके बाहर कुछ नहीं। अपने भाई, अपनी बहनें, अपने बेटे, अपनी बेटियाँ, फिर भी इस बड़े से संसार में कोई अपना नहीं। सबको लगता है कि कहीं रत्ना उनके साथ न रहने लग जाए। पता नहीं कितना बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा उसकी ज़िंदगी में।
पता नहीं कितना बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा उनकी जिंदगियों में। रत्ना अब एक बहन या मां नहीं, एक मसला थी, एक मुसीबत, एक समस्या जिसका कोई हल नहीं था। यह भी कोई शाप था क्या? इसी उम्र में पति चल बसे थे, अब बेटा दुनिया में होकर भी उससे दूर हो गया है। एक एक करके सबका साथ छूटता गया। बस यहीं तक साथ होना था। अब बस अपना अकेलापन, अपने आप का बोझ, कितनों के बोझ ढोए, अब अपना बोझ ढोने के भी काबिल नहीं। कोई साथ चाहिए बोझ ढोने में मदद करने वाला। क्या ऐसा भी कभी होता है? रत्ना मेज पर पड़ी हर तस्वीर को ऐसे देख रही थी जैसे किसी से चोरी कर रही हो, जबकि उसकी अपनी बेटी ने ही उसे सलाह दी थी कि मम्मी, आपको बुढ़ापे में अपना कोई साथी ढूंढ लेना चाहिए। यहां सब ऐसे ही करते हैं। मेरी सहेली की मां तो अस्सी की होने वाली है और वे छियासी साल के अपने एक पड़ोसी के साथ जुड़ गई हैं। दोनों मजे से रहते हैं, एक दूसरे का साथ भी रहता है, एक दूसरे की देखभाल भी करते हैं, वरना मम्मी पोते पोतियों के पास कहां वक्त है। वरना मम्मी पोते पोतियों के पास कहां वक्त है। बहन ने अपना सुझाव दिया था, बहन जी, आपको अपनी जिंदगी अपने ढंग से अपने बूते जीनी चाहिए। आपको भी कोई बॉयफ्रेंड बना लेना चाहिए। यहां तो बूढ़े बूढ़े लोग शादी करते हैं, यहां इसमें कोई बुराई नहीं मानी जाती। उल्टे लोग खुशी होते हैं कि आपने बुढ़ापे में भी जिंदगी को रसमय बना लिया। वरना भाई बहनों के आसरे कहीं बुढ़ापा कटता है। किसी खाविंद को उज्र होगा तो किसी की बीबी को। भाई बहन शादी के बाद कहां अपने रहते हैं, पहले अपने बीबी बच्चों को ही संवारेंगे आखिर। रत्ना के चेहरे पर विद्रूप सी लहर फैल गई। रत्ना के चेहरे पर विद्रूप की सी लहर फैल गई। पागल हो गई है बहन भी, मजाक सूझता है उसे। फिर गुस्से से जैसे सारी दुनिया से बदला लेती हुई आवाज में कहा, ठीक है, तू ढूंढ दे मुझे आदमी, कर लूंगी मैं दूसरी शादी, बुढ़ापे की शादी। जीजा पूरे जोर से बोला, ठीक है, मैं अखबार में इश्तिहार दे दूंगा, फिर जवाब आएंगे तो मिल लेना, मिलना आपको ही पड़ेगा, मुझे मत घसीटना इस झंझट में। ठीक है, तुम इश्तिहार दे दो। रत्ना उत्साहित थी, एक खेल का सा मजा भी था और कुछ पा लेने की उम्मीद भी। साथ ही भीतर भीतर कहीं रत्ना इतना उजड़ा, इतना अकेला महसूस करती रही थी कि कहीं लगा कि ये इलाज भी करके देख लिया जाए, शायद मन को कुछ सुकून मिल जाए।
सच ये था कि रत्ना के भीतर कहीं कोई दबी हुई ललक भी थी। जरा देखें तो क्या होता है, कैसा पुरुष होगा, किस तरह का व्यक्ति रत्ना को पसंद करेगा, उम्र के इस पहलू पर आकर किस तरह का मजा होता है। और सबसे बड़ी बात तो ये कि अकेला बुढ़ापा काटना बड़ा दूभर है। उम्र के इस पहलू पर आकर किस तरह का मजा होता है, और सबसे बड़ी बात तो ये कि अकेला बुढ़ापा काटना बड़ा दूभर है। बीमार हो जाओ तो कोई पूछने वाला नहीं। पोते पोतियों से रत्ना कुछ उम्मीद कर नहीं रही थी। यूं भी अभी वे बहुत छोटे थे, पर हैरानी तो अपने बेटे पर ही थी, जिसका सारा धर्म कर्म अब उसकी औरत ही थी। बेटी को भी अपने पति के मारे मुंह मोड़ लेना पड़ा, और अगर वो सचमुच किसी दूसरे पुरुष के साथ रहने लगे तो सब क्या इसे स्वीकार कर पाएंगे? ओह, कितनी शर्म आएगी उन्हें। चाचे ताए के आगे सबकी नाक कट जाएगी। वे कहेंगे, देखा दूसरा आदमी कर लिया है रत्ना ने। कैसे सुनेगी लोगों की ऐसी बातें, कैसे चोट पहुंचा सकती है अपनों को। लेकिन रत्ना करे तो क्या करे, कैसे उठाए इस कभी न खत्म होने वाली जिंदगी का बोझ। जब तक जीना है जीना तो है ही, तब कैसे जीना है? क्या यही एक सुविधाजनक रास्ता नहीं है? बच्चों रिश्तेदारों की भी जिम्मेदारी खत्म हो। वो मेज पर सभी तस्वीरें फैलाने लगी। ज्यादा नहीं, चार ही लोगों ने जवाब दिया था। एक तलाकशुदा था, बाकी दोनों की पत्नी की मृत्यु हो चुकी थी। एक उम्मीदवार तो अपने बेटे के साथ रह रहा था और उम्मीद कर रहा था कि अगर रिश्ता बन जाए तो वो रत्ना के घर में रहने चलाएगा। एक अमेरिकी का खत भी था। वो भारत और पाकिस्तान में रह चुका था और उसे किसी हिंदुस्तानी औरत से मिलने और उसके साथ जीवन और उसके साथ जीवन गुजारने में दिलचस्पी होगी। उसकी यूं तीन शादियां और तीन तलाक हो चुके थे। उसने ये भी लिखा कि वो मानता है कि पत्नी के रूप में एशियाई औरतें ज्यादा कोमल, भावनामयी और सेवापरक होती हैं। रत्ना ने मुंह बिचकाया, साला सेवा करवाना चाहता है। अब मेरी सेवा करने वाली उम्र नहीं है, मैं तो अपनी सेवा करवाना चाहती हूं। मुझे क्या पड़ी है कि साठ साल की उम्र में ये दूसरी बीमारी पाल लूं। इनके लिए खाना पकाओ, सफाई करो, आगे कम किया है जिंदगी में जो ये और मुसीबत पालूं। उसे दूसरे पुरुष के विचार मात्र से ही घबराहट होने लगी। कैसा जमाना आ गया है। रत्ना की मां आज जिंदा होती तो क्या कहती? विधवा बेटी दूसरी शादी कर रही है और वो भी साठ साल की उम्र में।
वो सचमुच अगर इन निवेदकों से मिली तो क्या सोचेंगे वे अपने मन में? कैसी औरत है जो इस उम्र में इश्तिहार दे रही है? उसकी हेठी तो नहीं होगी, उसको कमज़ोर चरित्र वाली तो नहीं समझा जाएगा। उसे याद है, जब पंजाब में कॉलेज में थी, उसकी जो कोई सहेली भी मर्दों में दिलचस्पी लेती थी, उसे लूज कैरेक्टर कह दिया जाता था। रत्ना को सोच के शर्म आने लगी। शायद उसे भी कोई लूज कैरेक्टर समझेगा, सेक्स की भूखी समझेगा। यदि ऐसी बात कतई नहीं, जबकि ऐसी बात कतई नहीं, सारी उम्र तो प्रताप कुमार के नाम बिना शारीरिक भोग के निकाल दी। अब भला क्यों कर ऐसा करेगी? पर यह अकेलापन, ये निपट अकेलापन, इसका क्या इलाज करे? और मन फिर उड़ने लगा। मुझे तो कोई घुमाने वाला पति चाहिए, जिसे देख, जिसे देश घूमने का शौक हो, जिसके पास गाड़ी हो और शौक भी, और वे दोनों खूब दूर दूर घूमने जाएँ। उसके कंधे पर सिर रख रत्ना अपना दुख भूल जाएगी। उसकी बाहों का घेरा रत्ना को हर आपत्ति से बचा लेगा। उसका मज़बूत हाथ जब रत्ना के हाथ को अपनी गिरफ्त में लेगा तो रत्ना की हर फ़िक्र भाग जाएगी। वो ऐसा महसूस करेगी जैसे अचानक फिर से सारी दुनिया रंग भरी और खुशनुमा हो गई हो। बस तब रत्ना की सारी मुरादें पूरी हो जाएँगी और वो तब खुशी खुशी मर सकती है, वरना वरना बहुत कुछ अधूरा अतृप्त रह जाएगा। पर उसके उस स्वयंवर के रचाव में एक भी वर उसे भला नहीं लगा। आने को अभी और भी जवाब आ सकते थे, इश्तेहार दोबारा भी दिया जा सकता था, पर एक वितृष्णा ने रत्ना ने तस्वीरों को परे धकेल दिया। पर एक वितृष्णा से रत्ना ने तस्वीरों को परे धकेल दिया। What nonsense, ये क्या कर रही हूँ मैं? उसकी सारी जीवन योजना तो बेटे की ज़िंदगी की योजनाओं के इर्द गिर्द ही बनी थी। छब्बीस में डॉक्टर बन जाएगा, फिर दो साल रेजिडेंसी के बाद शादी करेगी उसकी। इस बीच वो अपनी बैंक की नौकरी करती रहेगी। जब उसे रेजिडेंसी खत्म करने के बाद ढंग की नौकरी मिल जाएगी, तब भी वो बैंक से त्यागपत्र दे देगी। इस बीच पोते पोती भी आ जाएँगे, तब बेटे के पास रहने चली जाएगी। ये योजनाएँ माँ बेटे ने साथ साथ बनाई थी और सब कुछ योजना के अनुसार ही होता रहा था। बस एक ही जगह गड़बड़ हुई। गड़बड़ हुई तो सारी की सारी योजना ही खड्डे में पड़ गई। जो कुछ भी माँ बेटा चाहे वो तो ज़रूरी हो।
जो कुछ भी माँ बेटा चाहे, वो तो ज़रूरी नहीं कि हो, क्योंकि शादी वाले पड़ाव के बाद से दो नहीं, तीन की राय को ध्यान में रखना वे दोनों भूल गए। बहू की भविष्य योजना से रत्ना की शरीकी नहीं थी। सो अब सारा मसला यहीं आकर खटाई में पड़ गया। रत्ना पहले पति, फिर हमेशा बच्चों के साथ ही रही। अब क्या करे? किसी को तो साथ रहना है। बेटियों के साथ रहना माओ को मंजूर हो भी जाए तो जवाइयों को रास नहीं आता। फिर दस्तूर तो यही रहा है कि बेटे के पास रहेगी माँ। कहाँ गलती हो गई रत्ना से? क्या कमी कर दी उसने? किस तरह बड़ा किया आज बेटा इतना पराया हो गया। सास बहू के रिश्तों के तनाव कोई नई बात तो नहीं, सभी घरों में ऐसा होता है। पर इससे कोई माँ को घर में नहीं रखता। दूसरे रिश्तेदारों के यहाँ तो मिट्टी पलीत करवाने वाली ही बात है। ये तो कोई तरीका नहीं हुआ रहने का। सारी उम्र तो हारी नहीं थी, लड़ती रही हालात से। अब एकदम पस्त सी हो रही है। लगता है जिसके लिए ज़िंदगी गुजार रही थी, अब उसके ज़िंदगी का हिस्सा न होने पर सब कुछ निसार हो गया है, एकदम निरर्थक। और उस निरर्थकता में ये सार्थकता खोजी है रत्ना ने, एक दूसरे पुरुष का साथ। एक विद्रूप, एक भीषण अट्टहास फैल गया था उसके आसपास। अपने प्रति गर्हणा वितृष्णा से भरती जा रही थी वो। यही सूझा था, बस आ गई दूसरों की बातों में। जो व्रत उम्र भर का था, उसे यूँ ही तोड़ने को तैयार हो गई। जब जवान थी, तब तो शादी की नहीं, अब चली है अपना व्रत तोड़ने, खिल्ली का सामान बनने। क्या कोई आत्मसम्मान नहीं उसका? ऐसा लगा जैसे वो अपनी नीलामी कर रही हो, एक लावारिस औरत हो गई हो। किसी से कुछ लेना देना नहीं, किसी से जवाबदेही नहीं। लावारिस औरत जो लाचारी में आवारापन पर तुल गई हो, क्या बदला लेना चाह रही थी सबसे? तुम औरों के हो गए तो मैं भी किसी के हो जाऊँगी, बस यही तरीका रह गया है उसके पास। कोई ना अपना रहा तो वो अपनी किस्मत नहीं कि अपनों की कमी को इस तरह पूरा करे वो। ये सोचकर ही परेशान कर रहा है रत्ना को कि कैसे कर पाई वो ये सब। ये सोच ही परेशान कर रहा है रत्ना को कि कैसे कर पाई वो ये सब। फिर एक अजीब सा ख्याल आया था, क्या ये इश्तिहार ही भेज दें सबको या झूठ मूठ का शादी का कार्ड? फिर जैसे सचेत हुई, नहीं, कितनी नागवार बात होगी। पता नहीं क्या पागलपन सा सवार हो रहा था। रत्ना, पर तूने ऐसा क्यों क्यों किया रत्ना? प्रताप कुमार की रूह को भी कितनी तकलीफ़ पहुँच रही होगी। ऐसी अवमानना, ऐसा अपमान। अपने इकलौते कमरे के अपार्टमेंट में अचानक फफक फफक कर रो रही थी रत्ना।
अखबार को, तस्वीरों को चिंदी चिंदी किए जा रही थी। सिसकियों के बीच बड़बड़ाती जाती। देखो सब, देखा मेरा हाल, देखते क्यों नहीं? किस्मत ने मुझे इस हद तक ला दिया। क्यों सब मौत की तरह खामोश हो गए हैं? किसी को मेरी ज़रूरत नहीं रही। अपने इस हाल के लिए किसको दोष दूँ? बताना, किसको? किस्मत को या खुद को? सारे कमरे में अखबार की चिंदियाँ फैली हुई थी और रत्ना ज़मीन पर उनके बीच घुटनों पर सिर टिकाए इस तरह बैठी हुई थी जैसे पहली बार विधवा हुई हो, पहली बार अपने पति की मौत का मातम मना रही हो।